Catch every release of Weekend Classic Radio Show. Channel subscribe करके bell icon press करिए and get notified.
Weekend classic radio show सुन रहे हैं आप, मैं हूं रुचि आपके साथ और आज एक बार फिर से लेकर के आई हूं कुछ बेहतरीन गानों के साथ कुछ छुपी हुई अनकही कहानियां, कुछ ऐसे किस्से जो कि शायद आपने कभी सुने नहीं होंगे। आज जिन सितारे के बारे में, आज जिस शख्सियत के बारे में हम बात करने वाले हैं, उन्हें किसी परिचय की ज़रूरत नहीं है। हर इंसान ने इन्हें पहचाना है, इन्हें चाहा है और इन्हें कई बार देखा है। नाम है इनका जया बच्चन जी। क्या आपको पता है जया बच्चन जी और अमिताभ बच्चन जी के बीच में आखिर प्यार हुआ कैसे था? सालों साल हमने कई सारी कंट्रोवर्सी सुन ली इनकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई, लेकिन असली में इनकी लव स्टोरी थी क्या, बताऊंगी आपको कुछ ही देर के बाद वीकेंड क्लासिक रेडियो शो पर।
मैं और मेरी तन्हाई अक्सर ये बातें करते हैं, तुम होती तो कैसा होता, तुम ये कहती, तुम वो कहती, तुम इस बात पे हैरान होती, तुम उस बात पे कितनी हंसती, तुम होती तो ऐसा होता, तुम होती तो वैसा होता। मैं और मेरी तन्हाई अक्सर ये बातें करते हैं।
ये कहाँ आ गए हम, यूं ही साथ साथ चलते, तेरी बाहों में है जानम मेरे जिस्म जां पिघलते, तेरी बाहों में है जानम मेरे जिस्म जां पिघलते। ये कहाँ आ गए हम, यूं ही साथ साथ चलते।
ये रात है या तुम्हारी जुल्फें खुली हुई हैं, है चांदनी या तुम्हारी नजरों से मेरी रातें धुली हुई हैं। ये चांद है या तुम्हारा कंगन, सितारे हैं या तुम्हारा आंचल, हवा का झोंका है या तुम्हारे बदन की खुशबू। ये पत्तियों की है सरसराहट कि तुमने चुपके से कुछ कहा है। ये सोचता हूं मैं कब से गुमसुम कि जबकि मुझको भी यह खबर है कि तुम नहीं हो, कहीं नहीं हो, मगर ये दिल है कि कह रहा है कि तुम यहीं हो, यहीं कहीं हो।
ओ तू बदन है मैं हूँ छाया, तू ना हो तो मैं कहाँ हूँ। मुझे प्यार करने वाले तू जहाँ है मैं वहाँ हूँ। हमें मिलना ही था हमदम, किसी राह भी निकलते। हो हमें मिलना ही था हमदम, किसी राह भी निकलते। ये कहाँ आ गए हम, यूं ही साथ साथ चलते। मेरी सांस सांस कोई भी ना भीना चंदन, तेरा प्यार चांदनी है, मेरा दिल है जैसे आंगन। हुई और भी मुलायम मेरी शाम ढलते ढलते, हो हुई और भी मुलायम मेरी शाम ढलते ढलते। ये कहाँ आ गए हम, यूं ही साथ साथ चलते।
मजबूर ये हालात इधर भी है उधर भी, तन्हाई की एक रात इधर भी है उधर भी। कहने को बहुत कुछ है मगर किससे कहें हम, कब तक यूं ही खामोश रहें और सहें हम। दिल कहता है दुनिया की हर एक रस्म उठा दें, दीवार जो हम दोनों में है आज गिरा दें। क्यों दिल में सुलगते रहें, लोगों को बता दें, हां हमको मोहब्बत है, मोहब्बत है, मोहब्बत। अब दिल में यही बात इधर भी है उधर भी।
ये कहाँ आ गए हम, यूं ही साथ साथ चलते। ये कहाँ आ गए हम, ये कहाँ आ गए हम।
Tere Mere Milan की ये रहना, ओ Tere Mere Milan की ये रहना। नया कोई गुल खिलाएगी, नया कोई गुल खिलाएगी, तभी तो चंचल है तेरे नैना। देखो ना देखो ना Tere Mere Milan की ये रहना।
नन्हा सा गुल खिलेगा अंगना, सूनी बैया सजेगी सजना। नन्हा सा गुल खिलेगा अंगना, सूनी बैया सजेगी सजना।
जैसे खेले चंदा बादल में, खेलेगा वो तेरे आंचल में।
चंदनिया गुनगुनाएगी, चंदनिया गुनगुनाएगी, तभी तो चंचल है तेरे नैना। देखो ना
देखो ना Tere Mere Milan की ये रहना। तुझे थामे कई हाथों से मिलूंगा मद भरी रातों से। तुझे थामे कई हाथों से मिलूंगा मद भरी रातों से।
जगा के अनसुनी सी धड़कन, बलमवा भर दूंगी तेरा मन।
नई अदा से सताएगी, नई अदा से सताएगी, तभी तो चंचल है तेरे नैना। देखो ना, देखो ना Tere Mere Milan की ये रहना। नया कोई गुल खिलाएगी, कोई गुल खिलाएगी, तभी तो चंचल है तेरे नैना। देखो ना देखो ना Tere Mere Milan की ये रहना।
Weekend classic radio show पर मैं हूँ रुचि आपके साथ। एक ज़माने में बड़ी चुलबुली सी हुआ करती थी जया बच्चन जी। ज़िंदगी की चपेट में कुछ ऐसी पड़ी कि मैच्योरिटी बहुत जल्दी आ गई जया बच्चन जी को, ऐसा वो खुद मानती हैं। लेकिन मैं आपको वो चुलबुली जया जी के बारे में आज बताना चाहूँगी। आपको पता है नाइनटीन सेवेंटी टू में बंसी बिरजू करके फिल्म अमिताभ बच्चन जी और जया जी साथ में कर रहे थे, इसकी शूटिंग की शुरुआत हुई थी। The first film ever जो इन दोनों ने साथ में की थी वो यही फिल्म थी। फिल्म तो नहीं चली, लेकिन इनकी लव स्टोरी इसी फिल्म के साथ में चल पड़ी थी। दोनों एक दूसरे से प्यार में पड़ गए थे। अमिताभ बच्चन जी को जया जी की अदाएं बहुत पसंद आ गई थी। लेकिन क्या आपको पता है कि इन दोनों की शादी हुई एक छुट्टी के चलते? क्या था ये माजरा, ऐसे कैसे हुई इनकी शादी, वो भी एकाएक रातों रात? जानेंगे आप कुछ ही देर के बाद। सुनते रहिए वीकेंड क्लासिक रेडियो शो। अगला गाना one of my favourites, Anamika film से, Bahon Mein Chale Aao.
Bahon Mein Chale Aao, Bahon Mein Chale Aao, हो हमसे सनम क्या पर्दा, हो हमसे सनम क्या पर्दा, ये आज का नहीं मिलन, ये संग है उम्र भर का, Bahon Mein Chale Aao, हो हमसे सनम क्या पर्दा, ओ हमसे सनम क्या पर्दा। चले ही जाना है नजर चुरा के यूं, फिर थामी थी साजन तुमने मेरी कलाई क्यों, हाँ चले ही जाना है नजर चुरा के यूं, फिर थामी थी साजन तुमने मेरी कलाई क्यों, किसी को अपना बना के छोड़ दे, ऐसा कोई नहीं करता। Bahon Mein Chale Aao, हाँ, हमसे सनम क्या पर्दा, ओ हमसे सनम क्या पर्दा। कभी कभी कुछ तो कहो पिया हमसे, ए कम से कम आज तो खुल के मिलो जरा हमसे। कभी कभी कुछ तो कहो पिया हमसे, ए कम से कम आज तो खुल के मिलो जरा हमसे। है रात अपनी जो तुम हो अपने, किसी का फिर हमें डर क्या। Bahon Mein Chale Aao, हाँ, हमसे सनम क्या पर्दा, हो हमसे सनम क्या पर्दा। ये आज का नहीं मिलन, ये संग है उम्र भर का। Bahon Mein Chale Aao, हाँ, हमसे सनम क्या पर्दा, हो हमसे सनम क्या पर्दा। Maine Kaha Phoolon Se, Maine Kaha Phoolon Se हंसो तो वो खिलखिला के हंस दिए। और ये कहा जीवन है भाई मेरे भाई हंसने के लिए। ओ Maine Kaha Phoolon Se हंसो तो वो खिला के हंस दिए। और ये कहा जीवन है भाई मेरे भाई, हंसने के लिए हंसने के लिए। मैंने कहा फूलों से हंसो तो वो खिलखिला कर हंस दिए। सूरज हंसा तो बिखर बिखर गई किरणें, सूरज हंसा तो बिखर बिखर गई किरणें, सूरज हंसा रे किरण किरण चुन कर धरती सज के सुनहरी बन गई रे। मैंने कहा तो मैंने कहा सपनों से सजो तो वो मुस्कुरा के सज गए। और ये कहा जीवन है भाई मेरे भाई, सजने के लिए सजने के लिए। मैंने कहा फूलों से हंसो तो वो खिलखिला कर हंस दिए। ये शाम तो यूं हंसे जैसे हंसे दुल्हन, ये शाम तो यूं हंसे जैसे हंसे दुल्हन, ये शाम तो नीले नीले सावले अंबर में रंग जो गुलाबी लगे भरने। मैंने कहा तो मैंने कहा रंगों से छलको तो वो जग ये सारा रंग गए। और ये कहा जीवन है भाई मेरे भाई, रंगने के लिए रंगने के लिए। मैंने कहा फूलों से हंसो तो वो खिलखिला कर हंस दिए।
मौसम मिला वो कहीं एक दिन मुझको, मौसम मिला वो कहीं एक दिन मुझको, मौसम मिला रे। मैंने कहा रुको खेलो मेरे संग तुम, मौसम बोला रुको जो हो गया गुम। मैंने कहा तो मैंने कहा अपनों से चलो तो वो साथ मेरे चल दिए। और ये कहा जीवन है भाई मेरे भाई, चलने के लिए चलने के लिए। मैंने कहा फूलों से हंसो तो वो खिलखिला कर हंस दिए। मैंने कहा फूलों से हंसो तो वो खिलखिला कर हंस दिए।
Weekend classic radio show सुन रहे हैं आप, मैं हूं रुचि आपके साथ। बंसी बिरजू फिल्म की शूटिंग के दौरान अमिताभ बच्चन जी और जया भादुड़ी जी, उस समय जो जया भादुड़ी हुआ करती थी, वो मिल तो गए थे, लेकिन उसके बाद आगे कैसे बढ़ी ये कहानी। अभिमान फिल्म के प्रीमियर नाइट के टाइम पर जया जी और अमिताभ बच्चन जी एक दूसरे के साथ में दिखाई दिए। ये उनका पहला पब्लिक अपीयरेंस था साथ में। हरिवंश राय बच्चन जी को इसके बारे में पता चल गया। अमिताभ बच्चन जी उस समय चोरी छुपके एक छुट्टी प्लान कर रहे थे, एक वेकेशन अब्रॉड कहीं प्लान कर रहे थे जया जी के साथ, अपने प्यार को दूसरे लेवल पर लेकर जाने के लिए। लेकिन हरिवंश राय बच्चन जी को इस बारे में पता चल गया और उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आया कि मेरा बेटा और उस समय उनकी गर्लफ्रेंड यूं ही बिना शादी के साथ में कहीं घूमने जाना चाहते हैं। तो उन्होंने शर्त रखी कि अगर जाना है तो पहले शादी करो और उसके बाद में जहाँ जाना है, जो करना है, जहाँ घूमना है वहाँ घूमो। और इसी के चलते रातों रात शादी हुई थी अमिताभ बच्चन जी और जया जी की। क्या आपको पता है शोले मूवी शादी के बाद जो की थी अमिताभ जी और जया बच्चन जी ने, उस मूवी के टाइम पर जया जी ऑलरेडी प्रेग्नेंट थी श्वेता के साथ, और शोले मूवी के ही प्रीमियर के टाइम पर जया जी प्रेग्नेंट थी अभिषेक के साथ। तो यूं ही एकदम चट मंगनी पट ब्याह, और उसी के साथ में तुरंत बच्चे भी हुए थे अमिताभ जी और जया जी को। लेकिन चौदह साल का वनवास उसके बाद में जया जी की जिंदगी में आया था। क्या था ये वनवास, बताऊंगी आपको कुछ ही देर के बाद। फिलहाल चुपके चुपके फिल्म से गाना लता मंगेशकर जी की आवाज में सुनिए जरा।
Chupke Chupke Chal Re Purbaiya, ओ चुपके चुपके चल पुरवैया, चुपके चुपके चल रे पुरवैया, बांसुरी बजाए रे रास रचाए दैया रे दैया, गोपियों संग कन्हैया, चुपके चुपके चल रे पुरवैया, चुपके चुपके चल रे पुरवैया। पागल पवन से कैसे कोई बोले, पागल पवन से कैसे कोई बोले, गोरी के मुख से घूंघटा न खोले डोले, हाल से मन की नैया, गोपियों संग कन्हैया, चुपके चुपके चल रे पुरवैया, चुपके चुपके चल रे पुरवैया। ये क्या हुआ मुझको, क्या है ये पहेली, ये क्या हुआ मुझको, क्या है ये पहेली, ऐसे जैसे के कोई राधा की सहेली, मैं भी ढूंढूं कदम की छैया, गोपियों संग कन्हैया, चुपके चुपके चल रे पुरवैया, चुपके चुपके चल पुरवैया। ऐसे समय पे कोई चुप भी रहे कैसे, ऐसे समय पे कोई चुप भी रहे कैसे, बांध लिए रुत ने पग में घुंघरू जैसे नाचे मन ताथैया ताथैया, गोपियों संग कन्हैया, चुपके चुपके चल पुरवैया, चुपके चुपके चल पुरवैया।
I hope आपको वीकेंड क्लासिक का ये episode पसंद आ रहा है। Do like and share this episode and subscribe to Saregama old Hindi songs YouTube channel. अपना फीडबैक आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और हम हर episode को और बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे।
सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले, सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले। पापा नहीं है धानी सी दीदी, दीदी के साथ है सारे। सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले। ए संजू, ए बिज्जू, ए मुन्नी, तुम भी गाओ।
ला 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 ला।
ऐसे नहीं, बोलो में गाओ।
सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले, पापा नहीं है दादी सी दीदी, दीदी के साथ है सारे, सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले।
सा से निकले रोज सवेरा दूर करे अंधियारा, रे से रेशमी किरणों ने खूब किया उजियारा।
साथ निकले रोज सवेरा दूर करे अंधियारा, रे से रेशमी किरणों ने किया उजियारा। ला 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 ला।
रमा गाओ ना।
सूरज की रोशन किरणों पे सारे गाते चले। ला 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 ला। पापा नहीं है धानी सी दीदी, दीदी के साथ है सारे।
ला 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 ला।
पापा नहीं है धानी सी दीदी, दीदी के साथ है सारे। सारे के सारे कामा को लेकर गाते चले।
गा से गुनगुन गा गा गा, माँ से मध्यम माँ माँ माँ, पा से एक पुजारी।
सा सा रे ग ग म प प म ग ग म प प म रे म ग।
हाँ, सा सा रे ग ग म प प म ग ग म प प म रे ग सा। गा से गुनगुन करता है घूमे क्यारी क्यारी, माँ से मीठे बोलों में पासे एक पुजारी।
गा से गुनगुन करता है घूमे क्यारी क्यारी, माँ से मीठे बोलों में पास एक पुजारी। ला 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 ला। भंवरे के जैसे फूलों पे सारे गाते चले। ला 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 ला।
पापा नहीं है धानी सी दीदी, दीदी के साथ है सारे। ला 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 ला।
ध म ध प ग प धा से धूप सुनहरी है ये नी नशीली लागे। धा से धूप सुनहरी है ये नी नशीली लागे।
सरगम हो गई पूरी, अब क्या होगा आगे। अरे सरगम हो गई पूरी, अब क्या होगा आगे।
हाँ सा सा रे ग ग म प प म ग म प ध ध प म प ध नि सा पा।
सा सा रे ग ग म प प म ग म प ध ध प म प ध नि सा प सा।
सरगम के साथ ही सरगम की धुन पे गाते चले।
सरगम के साथी सरगम की धुन पर गाते चले।
पापा नहीं है धानी सी दीदी, दीदी के साथ है सारे सारे के सारे गामा को लेकर गाते चले।
Weekend classic radio show सुन रहे हैं आप, मैं हूँ रुचि आपके साथ और आज का ये एपिसोड है जया बच्चन जी पर आधारित। उन्हीं के कुछ बढ़िया प्यारे चुने हुए गाने मैं लेकर के आई हूँ आज आपके लिए। I hope आपको गाने पसंद आ रहे हो। पसंद आए तो नीचे कमेंट्स में लिख करके बताइएगा। फिलहाल मैं कुछ देर पहले बात कर रही थी चौदह साल के वनवास के बारे में। जया बच्चन जी की ज़िंदगी में शादी के बाद आया था वनवास, और ये वनवास आया था उनके बच्चों के कारण। हर इंसान जानता है कि जया जी बहुत ही अच्छी अदाकारा रही, बहुत अच्छी एक्ट्रेस, बहुत अच्छी इंसान, बहुत अच्छी बीवी, बहुत अच्छी दोस्त, बहुत अच्छी पॉलिटिशियन। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि उन्होंने एक माँ होने के नाते अपने करियर को पीछे बैक सीट पर रख लिया था। प्रायोरिटी पर उनकी फैमिली और उनके बच्चे आते थे। तभी जैसे ही उनके बच्चे दोनों ही श्वेता और अभिषेक पैदा हुए, उसके बाद चौदह साल तक उन्होंने कोई काम नहीं लिया, ना कोई मूवी ली, ना कुछ और किया। लोग कहते हैं कि ये जया जी ने इसलिए भी किया क्योंकि उन्हें अपनी ज़िंदगी अभिमान फिल्म की तरह लगने लगी थी। जया जी एक ज़्यादा बड़ी स्टार बनती जा रही थी और अमिताभ बच्चन जी फिर भी स्ट्रगल ही कर रहे थे। इसलिए जया जी ने कहा कि मैं अब थोड़ा सा रुकती हूँ, ठहरती हूँ और अपने परिवार को आगे बढ़ने देती हूँ। ऐसी है हमारी जया जी। तो अपने जीवन जो कि इन्होंने दूसरों के नाम हमेशा से कर रखा था, उसी जीवन के नाम पिया का घर फिल्म से गाना किशोरदा की आवाज़ में, ये जीवन है, सुनिए ज़रा।
ये जीवन है, इस जीवन का यही है, यही है, यही है रंग रूप, ये जीवन है। इस जीवन का यही है, यही है, यही है रंग रूप। थोड़े गम हैं, थोड़ी खुशियाँ, थोड़े गम हैं, थोड़ी खुशियाँ, यही है, यही है, यही है छाँव धूप, ये जीवन है। ये न सोचो इसमें अपनी हार है कि जीत है, ये न सोचो इसमें अपनी हार है कि जीत है। उसे अपना लो जो भी जीवन की रीत है। ये जिद छोड़ो यूं ना तोड़ो, हर पल एक दर्पण है, ये जीवन है। इस जीवन का यही है, यही है, यही है रंग रूप, ये जीवन है। धन से न दुनिया से, घर से न द्वार से, धन से न दुनिया से, घर से न द्वार से, सांसों की डोर बंधी है प्रीतम के प्यार से। दुनिया छूटे पर ना टूटे, ये ऐसा बंधन है, ये जीवन है। इस जीवन का यही है, यही है, यही है रंग रूप, थोड़े गम हैं, थोड़ी खुशियाँ यही है, यही है, यही है छाँव धूप, ये जीवन है।
ओ Teri Bindiya Re, आए हाय Teri Bindiya Re, Teri Bindiya Re, आए हाय Teri Bindiya Re.
सजन बिंदिया ले लेगी तेरी निंदिया
रे, आए हाय Teri Bindiya Re. तेरे माथे लगे हैं यूं जैसे चंदा तारा, जिया में चमके कभी कभी तो जैसे कोई अंगारा, तेरे माथे लगे हैं यूं।
सजन निंदिया, सजन निंदिया ले लेगी, ले लेगी, ले लेगी मेरी बिंदिया।
रे आए हाय तेरा झुमका रे, आए हाय तेरा झुमका रे।
चैन लेने ना देगा सजन तुमका रे, आए हाय मेरा झुमका रे। मेरा गहना बलम तू तो से सज के डोलूं, भटकते हैं तेरे ही नैना, मैं तो कुछ ना बोलूं। मेरा गहना बलम तू।
तो फिर ये क्या बोले है, बोले है, बोले है तेरा कंगना।
रे आए हाय मेरा कंगना रे, बोले रे अब तो छूटे ना तेरा अंगना।
रे आए हाय तेरा कंगना रे। तू आई है सजनिया जब से मेरी बन के, ठुमक ठुमक चले है जब तू मेरी नस नस खन के, तू आई है सजनिया।
सजन अब तो, सजन अब तो छूटे ना, छूटे ना, छूटे ना तेरा अंगना।
रे आए हाय तेरा कंगना रे।
सजन अब तो छूटे ना तेरा अंगना रे, आए हाय तेरा अंगना।
सुन रहे हैं आप Weekend Classic Radio Show, मैं हूँ रुचि आपके साथ। आज का ये एपिसोड है जया बच्चन स्पेशल एपिसोड। हम सभी जानते हैं कि पर्सनल लाइफ में जया जी ने झेला तो बहुत कुछ, ताने भी सुने बहुत सारे, लोगों से अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में खुद से ज़्यादा सुना है जया बच्चन जी ने, लेकिन फिर भी हमेशा आगे बढ़ती चली गई और वो भी पूरे के पूरे ग्रेस के साथ। इसी के चलते कुछ लाइनें मेरे दिमाग में आ रही हैं, सुनिए, अगर पसंद आए तो बताइएगा। खुद को इतना भी मत बचाया कर, बारिशें हो तो भीग जाया कर, चांद लाकर कोई नहीं देगा, अपने चेहरे से जगमगाया कर। दर्द हीरा है, दर्द मोती है, दर्द आंखों से मत बहाया कर। काम ले कुछ हंसी होठों से, बात बात में मुस्कुराया कर। धूप मायूस लौट जाती है, धूप मायूस लौट जाती है, छत पे किसी बहाने तो आया कर। कौन कहता है दिल मिलाने को, कम से कम हाथ तो मिलाया कर। खुद को इतना भी मत बचाया कर। सुनते रहिए वीकेंड क्लासिक रेडियो शो।
मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रह गए जैसे मेरे सपने बिखर के। जले मन तेरा भी किसी के मिलन को अनामिका तू भीतर से। मेरी भीगी भीगी सी, मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रह गए जैसे मेरे सपने बिखर के। जले मन तेरा भी किसी के मिलन को अनामिका तू भीतर से। मेरी भीगी भीगी सी। तुझे बिन जाने बिन पहचाने मैंने हृदय से लगाया, तुझे बिन जाने बिन पहचाने मैंने हृदय से लगाया। पर मेरे प्यार के बदले में तूने मुझको ये दिन दिखलाया। जैसे बिरहा की रुत मैंने काटी तड़प के आहें भर भर के। जले मन तेरा भी किसी के मिलन को अनामिका तू भीतर से। मेरी भीगी भीगी सी। आग से नाता नारी से रिश्ता काहे मन समझ न पाया। आग से नाता नारी से रिश्ता काहे मन समझ न पाया। मुझे क्या हुआ था एक बेवफा पे, हाय मुझे क्यों प्यार आया।
तेरी बेवफाई पे हंसे जग सारा, गली गली गुजरे जिधर से। जले मन तेरा भी किसी के मिलन को, अनामिका तू भीतर से। मेरी भीगी भीगी सी, मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रह गए जैसे मेरे सपने बिखर के। जले मन तेरा भी किसी के मिलन को, अनामिका तू भीतर से। मेरी भीगी भीगी सी।
Weekend classic radio show सुन रहे हैं आप, मैं हूँ रुचि आपके साथ। आज के इस एपिसोड के आखिरी गाने के पहले सोचा इस गाने के, इस मूवी के बारे में आपको कुछ बताती हूँ। गुड्डी फिल्म से है अगला गाना, वानी जयराम की आवाज़ में। आपको पता है गुड्डी फिल्म में दिखाया था कि किस तरह जया बच्चन एक टीनेजर होने के बावजूद एक फिल्म स्टार के साथ बेहद प्यार में पड़ी हुई हैं। एक्चुअली ये जया जी की रियल ज़िंदगी की भी कहानी थी। जया जी दिलीप कुमार जी से बेशुमार मोहब्बत किया करती थी और जब ये फिल्म बन रही थी तब जया जी ने बताया था कि ये तो मेरी ही लाइफ स्टोरी है। दिलीप कुमार जी को जब पता चला था तो बहुत खुश हुए थे। उन्होंने कहा था कि कभी ना कभी तो मिलेंगे हम इनसे, और फिर बाद में तो काम भी हुआ, साथ में मिले भी खूब ये दोनों। तो चलिए इसी बात पर गुड्डी फिल्म का अगला गाना सुनाते हैं आपको, बोले रे पपीहरा।
बोले रे पपी हरा पपी हरा, बोले रे पपी हरा पपी हरा, चित घन भर से नित मन प्यासा, नित मन प्यासा, नित मन तरसे। बोले रे पपी हरा, बोले रे पपी हरा, पपी हरा, बोले रे पपी हरा। पलकों पर एक बूंद सजाए, बैठी को सावन ले जाए, जाए पी के देश में बरसे, जाए पी के देश में बरसे।
नित मन प्यासा नित मन तरसे, बोले रे पपी हरा, बोले रे पपी हरा, पपी हरा, बोले रे पपी हरा।
कैसा लगा आपको ये एपिसोड? हमें अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। Do like and share this episode और Saregama old Hindi songs YouTube channel को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़े रहिए। आप इस वीकेंड क्लासिक रेडियो शो को एज पॉडकास्ट भी सुन सकते हैं on Android and Apple platforms. चलिए तो मैं रुचि यहाँ से विदा लेती हूँ। मिलूंगी आपसे अगले हफ्ते कुछ ऐसे ही किस्से कहानियाँ और आपके पसंदीदा गानों के साथ।